हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Neo six Android mobile phone में आप जो है screenshot floating window setting को अपना इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये screenshot floating window setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलेगा एस कैप्चर, एस कैप्चर पे सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे आना है, आपको ये ऑप्शन मिलेगा screenshot floating window, ठीक है। इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है ना, इस बटन को टैप करके इसे ऑन करना है, ठीक है। इसे ऑन करने से पहले मैं आपको कुछ बातें यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए, जब भी हम Screenshot लेते हैं अपने फ़ोन पे तो Screenshot आ जाता है और पेज यहाँ से गायब हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हम screenshot floating window setting को हम इनेबल कर लेते हैं, ठीक है, इस तरीके से ऑन हो जाएगा ब्लू कलर में बटन। अभी ये देखिए सेटिंग कैसे काम करती है इनेबल होने के बाद। हम जब भी Screenshot लेंगे ना तो Screenshot का Screenshot आ जाएगा और उसका जो Screenshot का पेज है वो फ्लोट करेगा, तो इसे हम Screenshot floating window कहते हैं, ठीक है। तो आपका जो है ये पेज Screenshot का कम से कम एक से तीन सेकंड तक आपका इसी तरीके से फ्लोट करता है, ठीक है। और ये सेटिंग जो है ना इनेबल करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके फ़ोन में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ना ये भी बता देता हूँ कि कैसे आप इस सेटिंग को ना अपने मोबाइल फ़ोन में अपना शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, ये जो सेटिंग पेज है ना आपके फ़ोन का, इसे आपको फिर से ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलेगा सर्च आइकन, सर्च आइकन पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है Screenshot floating window, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है यहाँ पर आपको पूरा का पूरा टाइप करना है इस तरीके से। तो आपको यहाँ पर जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा Screenshot floating window. इस यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि आपको सर्च बार में सेटिंग का नेम आप जब भी टाइप करते हैं तो यहाँ पर आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है, ठीक है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक सर्च बार में करेंगे तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जब ये नीचे की साइड ऑप्शन शो हो जाएगा इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में आपको लेकर आ जाता है और आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाता है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का, ठीक है।